In the given figure, PS is perpendicular to QR and SP is perpendicular to MN and angle MPQ, angle MPQ जो है एंगल NPR के इक्वल है, तो प्रूव करना है कि ट्रायंगल PQS यानी कि ट्रायंगल PQS जो होगा वो कंग्रुएंट टू ट्रायंगल PRS के कंग्रुएंट होगा। सारे कंग्रुएंट कंडीशन से ऑलरेडी आप अवेयर हैं। जो एंगल इक्वल उसको वन एंड टू से हम लेवलिंग कर लेते हैं, ठीक है, और अब यहां पे इसको थ्री एंड फोर से कर लेते हैं। अब एक बात आप देखो, ठीक है, अब अगर हम ट्रायंगल एक काम करते हैं, इन ट्रायंगल PQS में एंड ट्रायंगल PRS में अगर हम चलते हैं तो हमारे पास एक तो कंडीशन है कि थ्री फोर के बराबर है, ठीक है, और दूसरा एक और भी कंडीशन हमारे पास ये 90 डिग्री है, और सेकंड एक और भी कंडीशन है कि PS जो होगा वो PS और PS जो है कॉमन है, PS और PS जो है this two are common, right. अब हमें एक कंडीशन और चाहिए, ठीक है, देखो वन टू के बराबर है, यहां पर, यहां पर वन टू के बराबर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अब देखो एक थ्री एंड फोर ले लिया, अब मैं यहां पर एक काम, एक काम करता हूं, ठीक है, यहां पर फाइव ले लेता हूं और यहां पे सिक्स लेता हूं आपके समझने, समझने के लिए। तो करे कि ये भी परपेंडिकुलर है, याद रखना क्या करके एसपी जो है, ठीक है, एसपी परपेंडिकुलर टू एमएन है, यानी कि इस केस में एंगल वन प्लस एंगल 590 डिग्री के बराबर होगा, और उसी तरीके से एंगल टू प्लस एंगल सिक्स भी 90 डिग्री के बराबर होगा। अब दोनों 90 हो गए, इसका मतलब कि angle one plus angle five equals to angle two plus angle six हो जाएगा। लेकिन आपके पास जो दे रखा है यहां पर कि एमपीक्यू यानी कि एंगल वन एंगल टू दोनों इक्वल है, तो यहां पर एंगल फाइव एंगल सिक्स के बराबर हो गया। तो दो कंडीशन तो यहां पर आ गया, और तीसरा कंडीशन हम यहां पर लिख सकते हैं कि angle five equals to angle six, इसको लिख देंगे कि प्रूव्ड अबव, जो हमने ऊपर अभी इसको प्रूव्ड करा हुआ है, है ना। तो इसका मतलब हो गया कि दिस इंप्लाइज ट्रायंगल PQS जो होगा वो कंग्रुएंट टू ट्रायंगल PRS होगा। कंडीशन जो यहां पर यूज होगा angle side angle condition use होगा। तो दोनों ट्रायंगल से यहां पर क्या हो गया, एंगल साइड एंगल से दोनों ट्रायंगल कंग्रुएंट हो गया। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये दो पार्ट हमें प्रूव करना पड़ेगा, तो साइड में आप इसे कर लीजिएगा, फिर यहां से इस कंडीशन को हम यूज कर लेंगे। If x equals to y दे रखा है, A B equals to C B दे रखा है, तो प्रूव करना हमें कि ए ई सी डी के बराबर हो गया। अब देखिए यहां पर एक्स वाई के बराबर दे रखा है, तो एक काम कर सकते हैं, दोनों छोटे वाले ट्रायंगल जो आपको दिख रहे हैं इसको हम वन टू ले लेंगे, यानी कि एक्स वाई के बराबर है और एंगल वन एंगल टू के बराबर है, यह क्यों होगा वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो इस दोनों वाले छोटे वाले ट्रायंगल में जो दो दो एंगल बराबर है तो ऑब्वियसली इसका मतलब ये हो गया कि इसको हम थ्री लिख दें और इसको फोर लिख दें, यानी कि एंगल थ्री एंगल फोर के बराबर होगा। लॉजिक समझे इसके पीछे क्या है? कोई भी दो ट्रायंगल है और उसके दो एंगल अगर एक दूसरे के इक्वल है तो ऑब्वियसली थर्ड जो एंगल होगा वो इक्वल होगा। जैसे मान लो ये दो ट्रायंगल है, ये ट्वेंटी डिग्री है, ट्वेंटी डिग्री है, ये सिक्सटी है और सिक्सटी है मान लो, तो ऑब्वियसली ये चेक कर लो दोनों एंगल इक्वल होंगे। बस यही प्रॉपर्टी हम यहां पर यूज कर रहे हैं। अब हमारे पास एंगल थ्री जो आ गया, अब हम ट्रायंगल एक काम करेंगे, in triangle, in triangle A B E में चलेंगे एंड ए बी ई में और ट्रायंगल सी बी डी में, in triangle and triangle C B D में। तो ए बी ई का एंगल थ्री देखो थ्री और सी बी डी का एंगल सी, थ्री एंड फोर हमने अभी ऊपर प्रूव्ड कर लिया। प्रूव्ड क्या करेंगे यहां पर, प्रूव्ड एबव, ठीक है। और हमारे पास ए बी सी बी के बराबर दे रखा है और ए बी जो है वो सी बी के बराबर जो है वो गिवन है, ठीक है। अब ये दोनों पार्ट गिवन है और दोनों में चेक करो बी कॉमन है, एंगल बी कॉमन है, यानी कि एंगल बी यहां पर कॉमन है एंड एंगल बी जो है that equals to angle B common है। तो दो एंगल आ गया, एक तो बी वाला पार्ट, ठीक है, और एक पार्ट यहां का ये और ए और ए साइड आपके पास आ गया, यानी कि एंगल साइड एंगल से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। This implies triangle ABE जो होगा that will be congruent to triangle क्या होगा, सीबीडी होगा। कौन सा, angle side angle congruent condition से। अब हमें प्रूव यही करना था, जब ये प्रूव कर लिया तो अब इसलिए एई जो होगा, यानी कि एई जो होगा सीडी के बराबर होगा, एई होगा that equals to CD और एक इसका पार्ट है सीपीसीटी का, यानी कि corresponding parts of the congruent triangles. In the figure, AD is a median of a triangle ABC, BM and CN are perpendiculars on AD respectively and AD produced. Prove कीजिए कि BM जो होगा that will be किसके इक्वल, CM के, CN के इक्वल होगा। तो आइए फिगर को थोड़ा सा हमने इनलार्ज कर लिया। ये परपेंडिकुलर है, BM परपेंडिकुलर, सो देख लीजिए BM and CN are perpendicular on AD, AD के ऊपर परपेंडिकुलर है, ठीक है, ठीक है। तो ए आपके पास एक यहां पे 90 डिग्री हो जाएगा और इस पार्ट को भी हम 90 लिख सकते हैं, है ना।
और एक वर्टिकली अपोजिट को भी हम यहां पर इक्वल कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर हमने अगर इसको ऐसे कर लिया तो BD DC के बराबर हो जाएगा, लेकिन अगर हम BD को DC के इक्वल करें क्योंकि AD मीडियन है, तो अब यहां पर अगर आपने एक कंडीशन किया, ठीक है, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल कर देंगे। आप अगर इसको ले लेंगे तब तो ये दो एंगल और, ठीक है, एक साइड हो गया, एंगल एंगल साइड से, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो चलो इसको करते हैं, इसकी लेवलिंग प्रॉपर हम कर लेते हैं एक बार, वन टू थ्री फोर करके। इसको वन मान लो, इसको टू मान लो, और इसको थ्री मान लो, और इसको फोर मान लीजिए, ठीक है। ये एंगल साइड एंगल नहीं होगा, एंगल एंगल साइड होगा। अब लिखते हैं in triangle, in triangle BMD में आते हैं, BMD and triangle BMD में आते हैं और ट्रायंगल सीएनडी में, ट्रायंगल सीएनडी में, ठीक है। Angle one equals to angle two 90 degree, angle three equals to angle four, vertically opposite angles, ठीक है। और एक साइड आपके पास बीडी जो है वो किसके बराबर है, सीडी के बराबर है, क्योंकि यहां पर एडी मीडियन दे रखे हैं, एडी मीडियन है, इसका मतलब कि ट्रायंगल बीएमडी जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल किसके, सीएनडी का। कंडीशन जो अप्लाई करेंगे हम यहां पर एंगल एंगल साइड करेंगे, एंगल साइड एंगल नहीं करेंगे, एंगल साइड एंगल में साइड दोनों एंगल के बीच में इंक्लूडेड होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों ट्रायंगल हमारे कॉन्ग्रुएंट हो गए। जब कॉन्ग्रुएंट होंगे तो बीएम यहां पर, देयरफॉर बीएम जो होगा that will be equals to क्या होगा, सीएन होगा, और इस ए आपके पास सी पी सी टी, यानी कि corresponding parts of the congruent triangles. In the figure ABCD is a trapezium in which AB is parallel to DC, E and F जो है are the midpoints of BD and AC respectively. Prove that AB equals to DM. Simple question है और यहां पर इस एक्सटेंशन की कोई जरूरत नहीं थी हमें, बिना हम इसके ही कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो ये जब दोनों लाइन पैरेलल हैं तो एंगल वन एंगल टू के बराबर होगा, है ना, और एंगल थ्री भी एंगल फोर के बराबर होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। और यह पार्ट जो है, यानी कि यह पार्ट इसके इक्वल दे रखा है, ये जो पार्ट है this part equals to this because E mid point given है, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो ट्रायंगल आ गया कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट आ गया तो सीपीसीटी सीपी कंडीशन को हम प्रूव कर देंगे। तो पहले हम एक काम करते हैं, in triangle In triangle E B A लिखते हैं एंड ई बी ए लिखते हैं या पहले हम क्या, हाँ ठीक है, ई बी ए लिख लेते हैं पहले, उसके बाद ट्रायंगल ई डी एम लिखते हैं। तो ई बी ए का एंगल वन और इसके एंगल टू के बराबर हो गया, ठीक है, बी और डी वाला पार्ट इक्वल हो जाएगा। ए ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, अब इसका एंगल थ्री जो है वो एंगल फोर के बराबर हो जाएगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ठीक है। और यहां पर ईबी जो होगा, ठीक है, इस केस में ईबी जो है दैट इक्वल्स टू ईडी, क्योंकि यहां पर ई जो है वो क्या है, मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट ऑफ क्या हो गया, बीडी हो गया, मिड पॉइंट ऑफ बीडी हो गया। दिस इंप्लाइज ट्रायंगल ईबीए वो होगा कंग्रुएंट टू ट्रायंगल क्या होगा, ईडीएम होगा। यहां भी जो कंडीशन यूज करेंगे एंगल साइड एंगल का कंडीशन यूज करेंगे। अब दोनों ट्रायंगल हमारे पास कंग्रुएंट हो गए। तो यहां पर ऑब्वियसली ए बी जो है वो डी एम के बराबर हो जाएगा, यानी कि B A equals to D M, ठीक है, therefore A B equals to D M, ये हो गया corresponding parts of the congruent triangles. इस तरीके से दोनों ट्रायंगल कंग्रुएंट हो जाएंगे। तो इस पार्ट का यहां पे खास कोई मकसद नहीं था, बिना उसके भी हम क्या करेंगे, इस सम को हम सॉल्व कर लेंगे। Prove that the medians of an equilateral triangle are equal. करें कि इक्विलेटरल ट्रायंगल के मीडियंस इक्वल होते हैं, यानी कि यहां पर बी ई, सी एफ और ए डी तीनों इक्वल होंगे, यही हमें प्रूव करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम यहां पर कि ट्रायंगल ए बी ई ले लेंगे, ट्रायंगल ए बी ई ले लेंगे एंड ट्रायंगल ए बी ई, ठीक है, ए बी ई ले लिया, ठीक है, ठीक है, यहां से ए बी ई ले लिया और फिर यहां से ए सी एफ ले लेंगे, ट्रायंगल ए सी एफ ले लेंगे। दोनों में एंगल ए तो कॉमन है बच्चों, है ना, और ए बी जो है वो ए सी के बराबर है, ट्रायंगल इक्विलेटरल है, ट्रायंगल इक्विलेटरल ट्रायंगल है। और ए बी ई का जो ए ई पार्ट होगा, देखो ए ई जो होगा वो ए सी एफ का ए एफ के बराबर होगा। इसके पीछे आप लॉजिक देखिए, देखिए ए बी ए सी के बराबर है, यानी कि half of A B equals to half of A C के बराबर होगा, और हाफ ऑफ ए बी को आप क्या लिख सकते हो, एफ लिख सकते हो, ठीक है, और हाफ ऑफ ए सी को क्या लिख सकते हो, ए ई लिख सकते हो, ए ई लिख सकते हो। आप पूछोगे हाफ हाफ आपने क्यों किया, क्योंकि मीडियन जो है बीई मीडियन है तो एसी को बाइसेक्ट करेगा, सी एफ मीडियन है that will bisect A B, AD median है तो that will bisect B C, तो ये आपके पास आ गया। ठीक है, इसका मतलब ये हो गया, ठीक है, कि this implies triangle A B E जो है this is congruent to triangle क्या होगा, ए सी एफ होगा। ठीक है, देयरफॉर अब ये जब कंग्रुएंट हो गया तो आपका आ गया, आ, बीई जो है सी एफ के बराबर आएगा, बीई किसके बराबर आएगा, सी एफ के बराबर आएगा। ठीक है, ये फर्स्ट पार्ट हो गया। सिमिलरली करके अब कर दीजिएगा, ठीक है, सिमिलरली करके अगर आप करोगे तो अब यही थोड़ा सा डायग्राम अब थोड़ा चेंज हो जाएगा आपका। ठीक है, तो अब यहाँ पे एक आप इस तरीके से ले लोगे, ए सी एफ को ले लो और एक, एक आप इसको ले लीजिए और एक इसको ले लीजिए, तो यहाँ पर बी ई सी एफ के बराबर हो गया है ना। और उसी तरीके से फिर क्या होगा, बी ई ए डी के बराबर हो जाएगा या सी एफ ए डी के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, आ, तीनों हमारा यानी कि बी ई किसके बराबर हो जाएगा, आ, एक तो बी ई है, सी एफ है और A D, B E A D के बराबर हो जाएगा। अब दोनों को कंपेयर करोगे तो A D equals to B E equals to C F हो जाएगा, है ना, यानी कि मीडियंस के लेंथ क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो मीडियंस होते हैं उनकी, उनके लेंथ जो है होंगे that will be equal होंगे। एबीसी ट्रायंगल है, D is the mid point of BC है, डीएल परपेंडिकुलर टू एबी है और डीएन परपेंडिकुलर टू एसी है। इसे हम, आ, उस, आ, हमारे पास, ठीक है, वन मान लेते हैं, इसको टू मान लेते हैं। और कह रहा है कि डीएल जो है, डीएल भी डीएन के बराबर है, बहुत सिंपल हो गया है। तो अब in triangle LBD, in triangle LBD में ले लो और एनसीडी में, ट्रायंगल एनसीडी में angle one equals to angle two, ये 90 डिग्री हो गया। और डीएल जो है that equals to DN, ये आपके पास गिवन है, और डी मिड पॉइंट है इसलिए बीडी जो होगा वो डीसी के बराबर होगा, तो यह भी आपका गिवन है। तो right angle hypotenuse and side, यानी कि इस केस में ट्रायंगल एल बी डी जो होगा कंग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल किसके, एनसीडी के आर एच एस से। जब ट्रायंगल कंग्रुएंट हो गए तो उस केस में आपके पास एंगल बी जो होगा वो किसके बराबर होगा, एंगल सी के बराबर होगा एसीपीसीटी से, corresponding parts of the congruent triangle. ठीक है, दिस इंप्लाइज क्या होगा, A B equals to A C हो गया, side opposite to equal angles. आज जब ए सी ए बी ए सी के बराबर हो गए तो यही तो पूछ रहा है, ठीक है, प्रूव्ड हो गया।
ठीक है, यहाँ पे सीपीसीटी नहीं होगा, ठीक है, हेंस प्रूव्ड हो जाएगा। यहाँ पे लिख जरूर दीजिएगा sides opposite to, sides opposite to equal angles. ये अपना आइसोसेलेस ट्रायंगल का प्रॉपर्टी पड़ा होगा, यहाँ भी आइसोसेलेस बन जाएगा, लेकिन आप साइड को इक्वल करके कीजिए, क्योंकि usually A B equals to A C यहाँ पर देखिए यही प्रूव करने के लिए पूछा जाता है। In the figure A P S equals to P R, angle T P S equals to angle Q P R and T S equals to Q R. तो प्रूव कीजिए कि पी टी जो होगा वो पी क्यू के बराबर होगा। इस फिगर को हम बिल्कुल सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद देख लो ए पी आ जाएगा, क्यू होगा, टी होगा, आर होगा, एस होगा। अब देखो P S, P R, P S जो है, पी, पी एस जो है वो पी आर के बराबर, यानी कि अगर हम यहां और एंगल यहां टू ले लें, यहां पर पी आर हमारे पास पी एस के बराबर है, तो यानी कि एंगल वन एंगल टू के बराबर हो गया, angle opposite to equal sides है। अब देखो ए वन टू यहां पे थ्री कर लेते हैं, यहां पर फोर कर लेते हैं और यहां पे फाइव कर लेते हैं, ठीक है, वन टू थ्री फोर, यहां फाइव कर लेते हैं और यहां सिक्स कर लेते हैं। तो एंगल टू जो है वो एक्सटीरियर एंगल है किसका, पीएसटी का, तो एंगल थ्री प्लस एंगल फोर के बराबर हो जाएगा। उसी तरीके से एंगल वन जो है एंगल फाइव प्लस एंगल सिक्स के बराबर हो जाएगा, एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्रायंगल, ठीक है। लेकिन एंगल वन एंगल टू के बराबर दे रखा है, angle one equals to angle two, इसका मतलब कि एंगल थ्री प्लस एंगल फोर जो होगा वो एंगल फाइव प्लस एंगल सिक्स के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो फाइव और थ्री बराबर है, थ्री और फाइव बराबर है, यानी कि angle four equals to angle six आ गया। अब कंडीशन हमने बड़े आराम से प्रूव कर दिया। In triangle P Q R, अब आ जाओ, ठीक है, इन ट्रायंगल पी क्यू आर में, पी क्यू आर में और किस में आएंगे हम लोग, पी क्यू आर में और पी टी एस में। अब आ जाओ in triangle P Q R and triangle P T S में आएंगे। तो पी क्यू आर और पी टी एस में एंगल फाइव एंगल थ्री के बराबर, एंगल फाइव एंगल थ्री के बराबर, एंगल सिक्स एंगल फोर के बराबर, ठीक है, फाइव एंगल थ्री के बराबर अभी हमने प्रूव किया, सिक्स फोर के बराबर, आ, सिक्स फोर के बराबर भी अभी हमने प्रूव किया, और ये तो फाइव और थ्री तो हमारे पास गिवन है, तो ए गिवन हो जाएगा और ए प्रूव्ड एबव हो जाएगा। और एक साइड आप कोई भी ले लो, ठीक है, ए दोनों एंगल और पी क्यू तो दे ही नहीं रखा है, इसलिए यहां पर एक एंगल हम ले साइड ले लेते हैं क्यू आर एस टी के बराबर दे रखा है, क्यू आर एस टी के बराबर।
ठीक है, ए भी गिवन है, यानी कि एंगल एंगल साइड से ट्रायंगल पी क्यू आर जो होगा वो कंग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल किसके, पी टी एस का, एंगल एंगल साइड से। ठीक है, अब दोनों ट्रायंगल कंग्रुएंट हो गए तो फिर आपके पास क्या होगा, पीटी, पीटी जो होगा देख लो वो पी आर के, पीटी किसके बराबर, PT equals to P Q, तो पीटी देयरफॉर क्या हो जाएगा, पीटी इक्वल्स टू, या पहले पी क्यू लिख दो कोई दिक्कत नहीं है, पी क्यू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, पीटी। ठीक है, ये आपके CP corresponding parts of the congruent triangle से। बढ़िया क्वेश्चन था, फिगर को हमने बिल्कुल सीधा करके समझाने की कोशिश किया ताकि आप और बेहतर तरीके से इसे समझ सको। O is any point in the interior of a square ABCD such that OAB is an equilateral triangle. Show कीजिए कि ट्रायंगल OCD एक आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा। NCERT एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो यहां पर जरा ध्यान देना है, करें कि OAB इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो मतलब कि ए पार्ट, ए तीनों पार्ट इक्वल होंगे और यह एंगल 60 डिग्री होगा। ठीक है, दैट मीन्स कि this part will be, this part will be, अगर इसको हम 1 माने और इसको 2 माने, ठीक है, तो यह पार्ट जो होगा याद रखना 30 डिग्री, यहां पे 1 एंड 2 कर लें तो angle 1 equals to angle 2 जो होगा वो 90 degree minus 60 degree equals to 30 degree के बराबर होगा। ठीक है, अब हम एक काम करते हैं, in triangle, in triangle AOD में एंड ट्रायंगल BOC में चलते हैं। तो AOD में एंगल 1 इक्वल्स टू एंगल 2 तो 30 डिग्री आ गया, ठीक है, और देखो ADBC के बराबर आ गया, ADBC के बराबर। ये क्यों है? क्योंकि साइड्स ऑफ ए स्क्वायर है, ये साइड्स ऑफ ए स्क्वायर है। और तीसरा, सिंस ट्रायंगल OAB equilateral triangle है तो OAOB के बराबर होगा, OAOB के बराबर होगा, क्योंकि ट्रायंगल AOB जो है वो क्या है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। यानी कि ट्रायंगल अब यहां पर हमने AOD को कंग्रुएंट कर लिया किसके, ट्रायंगल BOC के। कंडीशन जो यूज किया हमने side angle side congruent condition use किया, तो दोनों ट्रायंगल कंग्रुएंट हो गया। तो CPCT से OD OC के बराबर होगा, देयरफॉर OD जो होगा OC के बराबर होगा। ये हो गया corresponding parts of the congruent triangle से। जब OD OC के बराबर हो गया तो ट्रायंगल आपका क्या हो गया, आइसोसेलेस हो गया। इसका मतलब कि दिस इंप्लाइज ट्रायंगल ODC क्या हो गया, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया।
ठीक है ना, बस यही चीज प्रूव करना था, बहुत सिंपल है। ठीक है, तो थोड़ा सा स्क्वायर की प्रॉपर्टी आपको यहाँ पर पता होना जरूरी है आ, कि भाई ए पूरा जो एंगल होगा वो 90 होगा, ए और बी स्क्वायर के सारे angles A B C D जो होते हैं वो 90 डिग्री के बराबर होते हैं। In the given figure DE parallel to BC, BP bisects angle ABC, CP bisects angle ACB, तो प्रूव कीजिए कि डीई जो होगा वो BD प्लस C के बराबर होगा। मैंने इसकी प्रॉपर लेवलिंग कर दी है, कह रहे कि BP bisects एंगल B को करता है तो वन टू के बराबर होगा, थ्री फोर के बराबर होगा। इन दोनों एंगल की लेबलिंग हमने फाइव और सिक्स से कर दिया। अब देखिए यहां पर ये लाइन जो इस लाइन के पैरेलल है, तो एंगल टू जो होगा एंगल फाइव के बराबर होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स है ना। उसके बाद लेकिन एंगल वन एंगल टू के बराबर है, ये गिवन है क्योंकि बाइसेक्ट कर रहे हैं, BP is bisector of angle DBC या एंगल एबीसी। इसका मतलब हो गया कि दोनों को कंपेयर करें तो एंगल वन एंगल फाइव के बराबर हो गया। और जब एंगल वन एंगल फाइव के बराबर होगा तो यानी कि बीडी जो होगा वो डीपी के बराबर होगा, sides opposite to equal angles. इसी तरीके से यहां पर आते हैं हम, ठीक है, कि एंगल फोर एंगल सिक्स के बराबर होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ये ऑल्टरनेट, uh, इंटीरियर एंगल्स हो गया, एंगल फोर एंगल सिक्स के बराबर, ठीक है, ध्यान रखिएगा। लेकिन एंगल थ्री एंगल फोर के बराबर दे रखा है, angle three equals to angle four given है, यानी कि दोनों को कंपेयर अगर हम करें तो angle three equals to angle six हो जाएगा, और एंगल थ्री जब एंगल सिक्स के बराबर होगा तो ईसी ईपी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो दिस इंप्लाइज ईसी जो होगा वो ईपी के बराबर हो जाएगा। यहां भी sides opposite to equal angles, ठीक है, ईसी ईपी के बराबर हो गया। अब देखिए पूरा का डीई, तो अब हम डीई को क्या लिख सकते हैं, डीई को हम लिखेंगे DP plus PE, DP and plus क्या लिखेंगे पीई। अब डीपी को हम क्या लिख सकते हैं बीडी, इसको फर्स्ट मान लीजिएगा उसको सेकंड। डीपी को क्या लिख सकते हैं बीडी, और पीई को क्या लिख सकते हैं सीई। तो डीई इक्वल्स टू क्या आ जाएगा बीडी एंड प्लस सीई के बराबर आ गया, तो D equals to BD plus CE के बराबर आएगा। यहां पर ये जरूर डाल दीजिएगा यूजिंग वन एंड टू, वन एंड टू को यूज करके बड़े आराम से हमने प्रूव कर दिया, ठीक है। In the given figure, the bisectors of angle B and angle C of triangle ABC meet at E, I. IP perpendicular है, IQ perpendicular है, IR भी परपेंडिकुलर है। प्रूव कीजिए कि IP IQ equals to IR होगा और IA bisects angle A को बाइसेक्ट करेगा। देखिए यहां पे दो काम हमें करना पड़ेगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक यह ट्रायंगल हमारे पास है, और दूसरा ट्रायंगल यह है हमारे पास ए। इन दोनों को पहले हम क्या करते हैं, कॉन्ग्रुएंट प्रूव करते हैं। तो यहाँ पे एंगल 1 एंगल 2 के बराबर है, ये 390 हो जाएगा और 490 हो जाएगा, ठीक है, और एक साइड कॉमन है, यानी कि इन ट्रायंगल, ये पार्ट आई है आपका, ध्यान रखिएगा, in triangle B I R and triangle B I P, ठीक है। यहां पर हम क्या करेंगे कि बी आई आर लिया पहले हमने, बी आई आर लिया तो एंगल 2 जो है वो एंगल 1 के बराबर है क्योंकि बाइसेक्टर दे रखा है। उसके बाद एंगल 4 जो है वो एंगल 3 के बराबर है, ये 90 डिग्री, और यहाँ पार्ट आपका गिवन है। और उसके बाद B I B I common है, B I equals to B I, this is common. तो मतलब कि triangle this implies triangle B I R जो है वो आपका कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल बी आई पी का, ठीक है। जब कॉन्ग्रुएंट हो गया तो इस केस में I R जो होगा वो I P के बराबर होगा। इसी तरीके से अगर हम इन दोनों ट्रायंगल लेकर के चलें तो I P जो होगा I Q के बराबर होगा। अब दोनों को कंपेयर कर लें, फर्स्ट को और सेकंड को, तो हमारे पास आ गया I P equals to I R equals to I Q, ये तीनों हमने प्रूव कर लिया। अब हम आते हैं इन दोनों ट्रायंगल की बात करते हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे in triangle A I R and triangle A I Q की बात करेंगे, ठीक है। तो 1 2 3 4 हो गया, इसको 5 ले लेते हैं और इसको 6 लेते हैं। तो एंगल 5 इक्वल्स टू एंगल 6, ये 90 डिग्री गिवन है, और I R equals to I Q हम प्रूव कर चुके हैं। I R equals to I Q already हमने क्या किया है, प्रूव कर लिया, ठीक है। बात क्लियर है ना। अभी 5 6 के बराबर आ गया और I R I Q के बराबर आ गया, ठीक है। और एक यहां पर I A I A equals to I A common, एक कॉमन हो गया, यानी कि एक तो हाइपोटेन्यूज हो गया, ठीक है, I A equals to I, right angle hypotenuse and side, यानी कि ट्रायंगल ए I R जो होगा वो कॉन्ग्रुएंट होगा ट्रायंगल ए आई क्यू का, ये आपका आर एच एस से कॉन्ग्रुएंट हो गया। जब दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो यहाँ दोनों पार्ट आपका इक्वल हो जाएगा, 5 6 और ए 7 और 8 इक्वल हो जाएंगे, यानी कि एंगल 7 जो होगा that equals to angle 8 होगा, और 7 जब 8 के बराबर हो गया मतलब कि ए आई बाइसेक्ट्स एंगल ए, इसका मतलब हो गया कि ए आई bisects angle A, यही हमें प्रूव करना था। ठीक है, तो थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी है, लेकिन तरीका कहीं भी कोई डिफरेंट नहीं होता है। थोड़ा अंडरस्टैंडिंग आपको अपने स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे, फिर कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। In the figure ABCD is a square and E is a point inside it such that DE जो है यहाँ पे दिस पॉइंट इज ई, याद रखिएगा ये पॉइंट ई है, क्या कि DE जो है BE के बराबर है। तो प्रूव कीजिए कि AEC is a straight line हो गया। देखिए तो यहां पर सबसे पहले कि ट्रायंगल AED, ट्रायंगल AED जो है एंड ट्रायंगल AEB, ट्रायंगल AEB ले लीजिए, ट्रायंगल AEB में एक तो DE, DE जो है BE के बराबर है, ये दे रखा आपके पास, और AE DE जो है BE के बराबर है, और AE AE कॉमन है, AE जो है AE कॉमन है, पहला पार्ट गिवन दे रखा है, और AD AB के बराबर होगा क्योंकि ABCD A स्क्वायर है। तो यानी कि ट्रायंगल AED जो हो गया वो कॉन्ग्रुएंट हो गया ट्रायंगल AEB के। ठीक है, जब कॉन्ग्रुएंट हो गया साइड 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 से हुआ तो एंगल वन एंगल टू के बराबर हो गया। ठीक है, इसी तरीके से आप यहां पर, आ, DEC को ले लो। अब in triangle DEC and triangle BEC को ले लीजिए। ठीक है, याद रखिएगा यहां पर E पॉइंट है, दिस पॉइंट इज E, ये पॉइंट E के है। ठीक है, तो अब जब ले लेंगे तो दोनों ट्रायंगल यहां भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। यहां कॉन्ग्रुएंट करने के क्या क्या कंडीशन आपके पास, डीसी बीसी के बराबर, डीसी बीसी के बराबर, और उसके बाद EC EC कॉमन, EC और EC कॉमन, और तीसरा पार्ट हमारे पास एक आ जाएगा EC EC कॉमन और DE BE के बराबर दे रखा है, DE इक्वल्स टू BE ये दे रखा है, यानी कि यहां भी ट्रायंगल DEC जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्रायंगल BEC का। सेम कंडीशन अप्लाई करेंगे साइड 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 से, तो यहां पे थ्री फोर के बराबर हो जाएगा सीपीसीटी से। अब देखो वन टू थ्री फोर आ गया, यानी कि angle one angle two plus angle three plus angle four three hundred sixty degree के बराबर आएगा, चारों एंगल का सम। वन एंड टू इक्वल है, तो इसको ट्वाइस ऑफ एंगल 1 लिख सकते हैं। 3 एंड 4 इक्वल है तो ट्वाइस ऑफ एंगल 3 लिख सकते हैं। ये 360 डिग्री के बराबर आ गया। अब यानी कि 2 कॉमन जब ले लोगे तो एंगल 1 प्लस एंगल 3 360 डिग्री के बराबर आ गया, यानी कि एंगल 1 प्लस एंगल 3 इक्वल्स टू 180 डिग्री आ गया। जब लीनियर पेयर का सम जो है, एडजेसेंट एंगल्स का सम जब वो 180 डिग्री के बराबर आ जाए तो लाइंस एंड एंगल्स में पढ़ो आप, तो उस केस में आप ए ई सी, ठीक है, देयरफॉर क्या होगा, ए ई सी जो होगा वो क्या होगा, एक स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है। तो यही कंडीशन हम यहाँ पर यूज करेंगे, यानी कि यहाँ पे लाइंस एंड एंगल्स का भी कंडीशन एक यूज हुआ है, ठीक है। ए बी सी डी एक स्क्वायर है, एक्स और वाई जो है पॉइंट्स है ए डी और बी सी के ऊपर, ठीक है, such that A Y B X के बराबर दे रखा है, ए वाई बी एक्स के बराबर है, यानी कि हमारे पास बी एक्स जो है वो ए वाई के बराबर दे रखा है। ए बी और ए बी कॉमन है, ये कॉमन है, और बी एक्स ए वाई के बराबर है, यह आपके पास गिवन है। और एंगल ए जो है वो एंगल बी के बराबर है, 90 डिग्री है, क्योंकि A B C D square है। इसका मतलब हो गया कि ट्रायंगल एक्स ए बी जो होगा वो कॉन्ग्रुएंट होगा ट्रायंगल वाई बी ए का, वाई बी ए का। कंडीशन जो यूज करेंगे हम, ठीक है, यहां पे याद रखिएगा, एक आपके पास बी एक्स आ गया, एक ए आपके पास आ गया, ठीक है, और यहां पर ना right angle hypotenuse and side से एक कंडीशन जो होगा आपका आर एच एस होगा, याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि, अ, आपके पास यहां पर, ठीक है, सच दैट हाँ बी एक्स इक्वल्स टू दे रखा आपके पास, ठीक है, ए वाई, ध्यान रखिएगा, तो 90 डिग्री हाइपोटेन्यूज और एक साइड हमने लिया, तो आर एच एस कंडीशन यहां पर यूज होगा, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद जब दोनों हो गया तो फिर ऑब्वियसली आपका देयरफॉर कि ए एक्स जो होगा वो क्या होगा, बी वाई के इक्वल होगा, ये आपका प्रूफ हो गया। यही कंडीशन प्रूव करना था। तो एक्स को बी वाई बोलो या B Y equals to X, पहले अगर इस ट्रायंगल को रखोगे तो एक्स बोलोगे, अदरवाइज इसको क्या बोलोगे, ठीक है, पहले आप फिर बी वाई लिखना। In the given figure AD bisects angle A, arrange AB, BD and DC in ascending order. तो 75 डिग्री है, 35 डिग्री है, तो 100 डिग्री हो गया, तो दिस विल बी, ये आपका 80 डिग्री होगा, तो 80 डिग्री में मतलब कि ये 40 डिग्री हो गया और ये पार्ट 40 डिग्री हो गया, है ना। तो अब देखो इन ट्रायंगल एबीडी में एंगल बी जो है, यानी कि एंगल बी जो है वो greater than angle BAD, इसका मतलब बी के सामने जो होगा एडी, एडी जो होगा, ठीक है, वो ग्रेटर देन क्या होगा, बीडी होगा। तो एडी तो बीडी से बड़ा है, ये बात तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहां पर एबी भी है, जरा देखो आप, तो कह रहे कि एबी बीडी और डीसी में रिलेशन पूछा जा रहा है, तो ए पचहत्तर हो गया और ए चालीस हो गया, एक सौ दस डिग्री हो गया, सत्तर नहीं सत्तर तीन सौ और सत्तर तीस, ठीक है, हंड्रेड, हाँ hundred fifteen degree, hundred fifteen degree. तो इस एंगल को आप फाइंड कर लोगे, एक सिक्सटी फाइव डिग्री हो गया, सत्तर तीन सौ तीस चालीस और चालीस डिग्री है ना, ठीक है, seventy and thirty is hundred और ठीक है हंड्रेड, उसके बाद thirty five and five, one hundred forty degree and forty degree. अब हमें देखना है कि angle B D A, angle B D A जो है that is greater than angle B A D है, बी डी ए, तो ठीक इसके सामने यानी कि ए बी और बी ए डी के, बी ए, हाँ, अब यहां पर बी डी ए जो है, बी डी ए जो है वो बी ए डी से बड़ा है, बी डी ए जो है बी ए डी से, तो बी डी ए के सामने ए बी है और बी ए डी के सामने बी डी है, तो A B is greater than B D, यहां पे ए बी रेड हो रहा है। तो कह रहे कि ए डी बी डी से बड़ा था, ठीक है, ए डी बी डी से बड़ा है और ए बी बी डी से बड़ा है, याद रखिएगा। यहां पे कह रहा है कि ए डी जो है वो बी डी से बड़ा है और बी डी ए बी से छोटा है, है ना, यानी कि ए बी जो है, ए बी जो है, अब देखो यहां पर इस दोनों में रिलेशन को चेक करो, ठीक है, तो ये तो क्लियर हो गया, करे कि ए डी से बड़ा बी डी है, ठीक है, और ए बी बी डी से बड़ा है, यानी कि यहां पर ए बी बी डी से बड़ा आ गया। एक तो रिलेशन हमने दिखाई लिया कि ए बी बी डी से बड़ा आ गया, ठीक है। अब हमें देख करना है कि भाई ए बी में और ए डी में क्या रिलेशन है, वो बहुत जरूरी है। ए बी और ए डी में, तो ए बी और ए डी का रिलेशन तो हमने अभी निकाला नहीं, तो ए बी में देख लो यहां पर ए बी और ए डी में पचहत्तर डिग्री और पैंसठ डिग्री है, यानी कि ए डी जो है ये बी सेवेंटी फाइव डिग्री है और यहां पर सिक्सटी फाइव डिग्री है, यानी कि ए डी जो होगा वो ए बी से बड़ा होगा। अब आ गया रिलेशन हमारा, तो ए डी ए बी से बड़ा है, देखो भाई ए डी ए बी से बड़ा है और ए बी बी डी से बड़ा है, ये रिलेशन आ गया हमारा, ठीक है। तो AD is greater than AB is greater than BD। अब इसी को जैसे करना, असेंडिंग में करना हो, डिसेंडिंग में करना हो, आप आराम से इसे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। इन द फिगर करे कि AB is greater than BC। देखो भाई, AB जब BC से बड़ा तो AB के सामने का जो एंगल है, एंगल C जो होगा, BC के सामने एंगल है, angle C is greater than angle A हो जाएगा। Angle opposite to longer side will be greater. दोनों तरफ हम क्या करेंगे, एंगल 1 को ऐड कर देंगे, angle C plus angle 1 is greater than angle A plus angle 1। अब 1 एंड 2 बराबर है तो एंगल C एंगल 1 को हम क्या लिख सकते हैं, angle 2 is greater than angle A plus angle 1। यहां पर लिख दोगे सिंस एंगल 1 जो है that equals to angle 2 के बराबर है। अब angle C plus angle 2 जो होगा इस एक्सटीरियर एंगल के बराबर होगा angle A M B. This implies angle A M B जो होगा that will be greater than angle A plus angle 1 जो होगा वो इस एक्सटीरियर एंगल के बराबर होगा angle C M B, angle C M B. तो आ गया एंगल ए एम बी इस क्या होगा greater than angle C M B. Question है कि in the given figure prove कीजिए कि A B plus B C plus C D is greater than D A. और इस तरीके से तीन और पार्ट हैं। हमें पता है कि किसी भी ट्रायंगल में दो स, स, जो साइड्स के सम होंगे that will be always greater than third side. तो पहले आ जाते हैं हम लोग, सबसे पहले देखते हैं ट्रायंगल एबीसी में। तो ट्रायंगल एबीसी में A B and plus B C is greater than A C होगा। उसके बाद आते हैं ट्रायंगल एडीसी में। एडीसी में देख लो C D and plus A C, A C is greater than D A होगा। ये आपका फर्स्ट पार्ट था and this one second part, ठीक है। अब फर्स्ट वाले में क्या करते हैं, फर्स्ट वाले में क्या करते हैं कि ऐड सी डी को ऐड कर देते हैं both sides, both sides of equation 1। Equation 1 के दोनों तरफ क्या करते हैं, सी डी को ऐड करते हैं। तो A B and plus B C and plus C D is greater than A C and plus क्या हो गया सी डी। तो यानी कि A B plus B C and plus C D और ए सी प्लस सी डी जो है ग्रेटर देन डी ए है, तो ये ग्रेटर देन डी ए हो जाएगा। यहां पर हम क्या लिख देंगे, यूजिंग 2 लिख सकते हैं। तो पहला पार्ट प्रूव हो गया हमारा, ठीक है। इसके बाद आइए, इसके बाद क्या करते हैं सेकेंड पार्ट में कि ट्रायंगल एडीसी में आपने देखा ही है कि एडीसी में कि एडी और प्लस डीसी जो होगा वो ग्रेटर देन एसी हो जाएगा, इसको हम थर्ड मान लेंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं, 1 और 3 को, 1 और 3 को ऐड कर देते हैं, adding ऊपर जो वन लिखा था एंड थ्री को, वन एंड थ्री को ऐड करो तो देखो आपके पास आ गया A B and plus B C and plus C D and plus D A जो होगा वो greater than two A C के बराबर हो जाएगा। ये पार्ट प्रूव हो गया। अब आइए तीसरे पार्ट में ट्रायंगल ए डी बी में देखते हैं। ट्रायंगल ए डी बी में A B and plus A D जो होगा वो ग्रेटर देन डी बी के बराबर होगा। इसको हम फोर्थ पार्ट ले लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद ट्रायंगल डीसीबी में, ट्रायंगल डीसीबी में C D and plus B C is greater than D B होगा। इसको हम पांचवा पार्ट लेते हैं। बहुत सिंपल है, बस हर जगह रूल वही लगना है कि ट्रायंगल में दो साइड्स का सम जो होगा वो ग्रेटर देन थर्ड साइड होगा। ये आपका फिफ्थ पार्ट हो गया। अब फोर एंड फिफ्थ को ऐड कर दो, अब फोर्थ को और फिफ्थ पार्ट को आप ऐड कर दो। तो ऐड करने में अब आपके पास आएगा A B and plus B C and plus C D and plus D A is greater than क्या आएगा, ट्वाइस ऑफ बी डी। ये भी पार्ट आ गया, ठीक। अब क्या करते हैं हम इसके बाद कि adding, adding second and third को ऐड कर देते हैं। सेकेंड एंड थर्ड को ऐड करते हैं। सेकेंड और थर्ड को ऐड जब करोगे तो टू टाइम्स क्या हो जाएगा, A B and plus B C and plus C D and plus D A is greater than two times क्या हो जाएगा, A C and plus B D के हो जाएगा। यानी कि यह पार्ट भी अप्रूव हो गया है, A B and plus B C plus C D plus D A is greater than A C and plus क्या हो गया, बी डी। इस तरीके से हमने सारे पार्ट को प्रूव कर दिया। रूल सब जगह सेम लगना है, कहीं भी कोई डिफिकल्ट नहीं है, बस थोड़ा समझना है कि किन दोनों साइड को हमें कंसीडर करना है, बस केवल यही पर यहां पर टेक्निक है। उसके लिए आप इस पार्ट को देखते रहिएगा और देख देख करके इसे प्रूव कर दीजिएगा आसानी से। In the figure ABCD is a parallelogram in which angle A is obtuse, यानी कि एंगल ए जो है वो 90 डिग्री से ग्रेटर है, ऑब्ट्यूज एंगल। द बाइसेक्टर्स, जब ए एंगल ए 90 से ग्रेटर है तो इसमें कोई डाउट नहीं कि एंगल ए जो होगा वो ग्रेटर देन एंगल डी होगा, क्योंकि आप सबको पता है कि angle A plus angle D जो है दोनों 180 डिग्री के सम बराबर होता है को इंटीरियर एंगल से। तो जब एक 90 से ऊपर है that means ऑब्वियसली जो एंगल डी जो होगा that will be lesser than 90 होगा। दिस इंप्लाइज अगर हम half of angle A is greater than half of angle D कर दें, हाफ ऑफ एंगल ए को हम एंगल 1 करेंगे और ये ग्रेटर देन एंगल 2 हो जाएगा, तो एंगल 1 एंगल 2 से बड़ा हो गया, एंगल 1 एंगल 2 से बड़ा हो गया, तो एंगल 1 के सामने जो है side DE और एंगल टू के सामने डीई जो होगा ग्रेटर देन एई हो जाएगा। DE is greater than A, ठीक है, hence prove. Sides opposite to greater angle will be longer, यहां पर हम इस कंडीशन को यूज करेंगे। In the figure D is any point in the interior of triangle ABC. तो प्रूव करना है कि AC प्लस BC जो होगा वो greater than AD plus BD से बड़ा होगा। तो in triangle ABC AC plus BC, AC plus BC is greater than AB होगा, ठीक है, ये पहला पार्ट। अब in triangle, in triangle ABD में आप आ जाओ, ठीक है, AD plus, AD plus BD जो होगा वो ग्रेटर देन AB होगा। अब आके देख लीजिए, हम यूजिंग वन हम लिख सकते हैं कि AC plus BC is greater than AB, और इसका मतलब कि AC प्लस BC, ठीक है, और AD प्लस BD AB से बड़ा है, यानी कि ग्रेटर देन क्या होगा AD and plus BD। इसको लिखिएगा यूजिंग टू। तो AC plus BC is greater than AD plus BD. T is a point on side QR of triangle PQR and S is a point such that RT equals to ST. Prove that कि PQ plus PR is greater than QS. तो एक काम करते हैं, सबसे पहले in triangle, in triangle PQR में, इन ट्रायंगल PQR में PQ, PQ plus PR जो होगा, PQ, PQ plus PR जो होगा that will be greater than क्या होगा, QR होगा, है ना, कि किसी भी ट्रायंगल में दो साइड्स का जो सम होगा that will be always greater than third side. तो PQ प्लस PR जो हो गया वो ग्रेटर देन QR को हम लिख सकते हैं QT एंड प्लस क्या लिख सकते हैं TR। अब PQ प्लस PR जो है यहां तो आप QT रहने दो और TR के जगह पे आप क्या लिख सकते हो ST, ठीक है, QT प्लस ST। अब PQ and plus PR, PR और QT प्लस ST देखो, ये हो गया QT और ये हो गया ST, that will be क्या होगा, दोनों का सम ग्रेटर देन क्या होगा QS, तो ग्रेटर देन QS हो गया। यहां पे आप लिख सकते हो, ठीक है, in triangle, in triangle QST, QST, QT and plus ST is greater than QS हो गया, प्रूव हो गया ना। तो इस तरीके से हम इसे प्रूव कर पाएंगे। तो PQ plus PR is greater than QS, hence proved.